Hi friends, welcome to my YouTube channel universe classes. तो कैसे आप सभी? हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बिल्कुल शानदार तरीके से चल रही होगी। चलिए बात करते हैं इसमें हम आज हम टीजीटी, पीजीटी और एलटी ग्रेड के लिए भूगोल की प्रैक्टिस सेट में तो काफ़ी अच्छे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन को। पहला क्वेश्चन लेते हैं, गंगा नदी नौ परिवहन हेतु उपयुक्त है। हरिद्वार से कानपुर तक, कानपुर से इलाहाबाद तक, इलाहाबाद से हल्दिया तक या फिर ऋषिकेश से पटना तक। तो गंगा नदी देश का प्रमुख आंतरिक जलमार्ग है। यह एक नियतवाही नदी है जिसके अंतर्गत वर्षा ऋतु में मानसून वर्षा और ग्रीष्म ऋतु में बर्फ पिघलने से पूरे वर्ष पर्याप्त मात्रा में जल उपलब्ध रहता है और नहरों में बड़ी मात्रा में जल निकाले जाने के बावजूद इसके निचले भाग में पटना तक परिवहन हेतु पर्याप्त जल की गहराई लगभग 10 मीटर उपलब्ध रहती है। और हाल ही में इसे राष्ट्रीय जल मार्ग के अंतर्गत हल्दिया से इलाहाबाद तक स्टीमर चलाए जाने योग्य बना दिया गया है। तो कहाँ से कहाँ तक? इलाहाबाद से हल्दिया तक। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दो तीन बातें आप यहाँ पर नोट कर पाए होंगे। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दी गई है नदी और जो दूसरी तरफ दिया गया है उससे बनने वाले डेल्टा का आकार प्रकार। मिसिसिपी नदी किस तरह का डेल्टा बनाती है? पक्षी या फिर पंजाकार डेल्टा का निर्माण करती है मिसिसिपी नदी। अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि मिसिसिपी नदी कहाँ पे प्रवाहित होती है। अब बात करते हैं गंगा नदी की। तो गंगा नदी किस तरह का डेल्टा बनाती है? तो यह बनाती है चापाकार डेल्टा। और अगले अगला जो नदी है वो है नर्मदा। नर्मदा बनाती है ज्वार नदमुख। ये डेल्टा नहीं बनाती है, ये ज्वार नदमुख बनाती है। और पीली नदी यानी कि नदी का पुराना मार्ग, ये कौन सी बनाती है? ये परित्यक्त। तो ए का दो बी का एक, ए का दो बी का एक किस में दिया गया है? सी में दिया गया है और सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ड्राई कांटर किससे संबंधित है? काष्ठ स्थलाकृति से, हिमानी स्थलाकृति से, शुष्क स्थलाकृति से या फिर तटीय स्थलाकृति से। ये शब्द याद रखिएगा, ड्राई कांटर ये किससे रिलेटेड है? तो यह जो है रिलेटेड है यानी कि संबंधित है शुष्क स्थलाकृति से। तीसरा यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? हिमालय का निर्माण भूपर्पटी के भ्रंशन के कारण हुआ था। हिमाचल सॉरी हिमालय प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है। हिमालय कैलिडोनियाई पर्वत समूह का अंग है। या फिर डी हिमालय की उत्पत्ति टेथिस सागर में संपीड़न होने के फलस्वरूप हुई थी। इसका जो करेक्ट आंसर है चौथा है, हिमालय की उत्पत्ति टेथिस सागर में संपीड़न यानी कि दबाव के फलस्वरूप हुई थी। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न, जब तीव्र दबाव के कारण वलन की दोनों भुजाएं एक दूसरे के समांतर एवं क्षैतिज अवस्था में आ जाती हैं तो परिणाम स्वरूप बना वलन क्या कहलाता है? सममित वलन, समनत वलन, परिवलन या फिर प्रतिवलन। तो यह क्या कहलाता है? यह कहलाता है परिवलन। That means C option correct है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, दो समांतर भ्रंशों के मध्य धंसे हुए भाग को क्या कहा जाता है? कंधा, यू आकार की घाटी, वी आकार की घाटी या फिर डी भ्रंश घाटी। तो दो समांतर भ्रंशों के मध्य धंसे हुए भाग को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं भ्रंश घाटी। डी डी ऑप्शन सही है। सूची एक को सूची दो से सुमेल करना है और बताना है कि कौन सा क्वेश्चन करेक्ट है। आइए देखते हैं। महासागरीय धाराएं स्थान, लेब्राडोर धारा ये कहाँ पे बहती है या फिर कहाँ पे चलती है? तो लेब्राडोर चलती है आपके कनाडा के पूर्वी तट में। लेब्राडोर कनाडा का पूर्वी तट। आयोसियो धारा यह कोरिया का पूर्वी तट, आयोसियो कोरिया का पूर्वी तट। कनारी धारा यह है मोरक्को का पश्चिमी तट और बेंगुला धारा यह दक्षिण अफ्रीका का पश्चिमी तट। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे लेब्राडोर ए का तीन, यह अलग अलग भी आपसे पूछ सकता है। लेब्राडोर यानी कि ए का तीन, ए का तीन सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। तो इस तरह से हमको और कोई मैच करने की आवश्यकता नहीं है। सी ऑप्शन हमारा क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी है भारत की नर्मदा घाटी, दक्षिण कैलिफोर्निया। विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी कौन सी है? भारत की नर्मदा घाटी, दक्षिण कैलिफोर्निया की डेथ वैली, सी है जॉर्डन नदी की घाटी या फिर डी दक्षिण ऑस्ट्रेलिया की स्पेंसर खाड़ी। तो सबसे लंबी रिफ्ट घाटी कौन सी है? यह है जॉर्डन नदी घाटी। सी ऑप्शन करेक्ट है। अब बात करते हैं रिफ्ट घाटी शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो यह क्या था? ग्रेगरी ने। सबसे पहले किसने किया था? ग्रेगरी ने किया था रिफ्ट घाटी का प्रयोग, ग्रेगरी ने किया था। यहाँ से आपको एक क्वेश्चन मिलता है। और यह पूर्वी अफ्रीका की रिफ्ट घाटी का अध्ययन करते समय, यानी कि कब किया था? पूर्वी अफ्रीका की रिफ्ट घाटी का अध्ययन करते समय किया था। रिफ्ट घाटी को भ्रंश गंभीर के रूप में भी जाना जाता है, यानी कि रिफ्ट घाटी को एक और नाम ले लीजिए, भ्रंश गंभीर के रूप में भी जाना जाता है। और जॉर्डन नदी घाटी जो पश्चिम में सीरिया से लगाकर पूर्वी अफ्रीका तक विस्तृत है, ठीक है, तो कौन सा है? सी ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? सही नहीं है पूछा गया है, यहाँ पे ध्यान देंगे। एल्युमिनियम उद्योग की स्थिति सस्ती विद्युत उपलब्धता से प्रभावित होता है। भारत में एल्युमिनियम विनिर्माण बॉक्साइट खदानों से दूर संपन्न होता है।
भारत में एल्युमिनियम का उत्पादन सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्रों के योगदान से होता है, या फिर डी है एल्युमिनियम उत्पादन का एक तिहाई भाग परिवर्तन में प्रयुक्त होता है। कौन सा हो जाएगा? यह है भारत में एल्युमिनियम विनिर्माण बॉक्साइट खदानों से दूर संपन्न होता है। बी ऑप्शन करेक्ट है, यही इसमें से गलत है। चलिए, शीतकालीन अयनांत पर एक घंटे और मिनट में दिन की समयावधि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? बीस डिग्री अक्षांश यानी कि दिन की लंबाई दस घंटे आठ अड़तालीस मिनट। कौन सा गलत है ये पूछा गया, ध्यान देंगे। साठ डिग्री अक्षांश दिन की लंबाई पाँच घंटे तैंतीस मिनट, चालीस डिग्री अक्षांश दिन की लंबाई छः घंटे दस मिनट, जीरो डिग्री अक्षांश दिन की लंबाई बारह घंटे जीरो मिनट। तो इसमें से कौन सा गलत है? आ, यह है आपका ए बीस डिग्री अक्षांश दिन की लंबाई दस घंटे अड़तालीस मिनट, जबकि होता क्या है चालीस डिग्री अक्षांश दिन की लंबाई छः घंटा दस मिनट होता है यहाँ पे। तो ए वाला करेक्ट है। फिर से सूची एक सूची दो मिलाना है, एक तरफ दिया नदी का नाम और दूसरी तरफ दिया शहरी बस्ती, यानी कि किस नदी के किनारे कौन सी बस्ती है। सॉरी, गंगा नदी इसके किनारे कौन सी शहरी बस्ती है? तो इसके किनारे है कानपुर, गंगा नदी कानपुर। कृष्णा नदी इसके इसके किनारे है विजयवाड़ा, कृष्णा नदी के किनारे कौन सी है? विजयवाड़ा। ब्रह्मपुत्र इसके किनारे है तेजपुर, यानी कि इसके तेजपुर, ब्रह्मपुत्र तेजपुर और महानदी कटक। ए का तीन बी का एक, ए का तीन बी का एक किसमें दिया गया है? और सी का दो, ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, डी करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। पैटोग्राफ का प्रयोग, पैटोग्राफ का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? मानचित्र के संरेखण के लिए, मानचित्र को रंगने के लिए, मानचित्र तापमान को घटाने और बढ़ाने के लिए, या फिर डी है मानचित्र के बढ़ने के लिए। तो पैटोग्राफ का प्रयोग किसके लिए होता है? यह होता है मानचित्र के पढ़ने के लिए। डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। पृथ्वी को कितने समय क्षेत्रों के अंतर्गत बांटा गया है? बीस समय क्षेत्र, यानी कि टाइम जोन बेसिकली यहाँ बात किया जा रहा है, टाइम जोन की बात की जा रही है। बाईस समय क्षेत्र यानी कि बाईस टाइम जोन, पंद्रह समय क्षेत्र या फिर चौबीस समय क्षेत्र। तो पृथ्वी को बांटा गया है कितने समय जोन में? चौबीस समय जोन यानी कि चौबीस टाइम जोन के अंतर्गत बांटा गया है। डी ऑप्शन करेक्ट है। और आज से हम शुरुआत करेंगे टीजीटी का प्रीवियस ईयर साल पेपर इतिहास का। सबसे पहले कवर करेंगे दो हज़ार इक्कीस का प्रीवियस ईयर, जो कि होगा शाम को चार बजे। तो आप शाम को चार बजे ज़रूर विजिट करें और टीजीटी के लिए यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो जी जान से जुड़े रहें, आपको निश्चित सफलता मिलने वाली है। यदि आपने अभी तक तैयारी शुरू नहीं किया हुआ है तो आप प्रीवियस ईयर से शुरुआत करें और उसी अप्रोच को अपनाएं जिससे कि आपको सफलता मिल सके। चलिए बात करेंगे अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। सूची एक को सूची और शाम को सात बजे मिलेगा आपको भूगोल का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर, जो कि हम सबसे पहले 2001 का कवर किए थे, उसके बाद 2003 का, उसमें से आधा हुआ है, आधा आज हम कवर करने वाले हैं। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये भी सूची और कूट वाला ही क्वेश्चन है। उड़ीसा, तो उड़ीसा क्या है? यह है हिंदुस्तान शिपयार्ड। यहाँ पे क्या है? पोत प्रांगण है। इस तरफ दिया स्टेट यानी कि राज्य, इस तरफ दिया पोत प्रांगण। उड़ीसा हिंदुस्तान शिपयार्ड। महाराष्ट्र मझगांव डॉक्स, महाराष्ट्र क्या है? मझगांव डॉक्स है। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल गार्डन रीच और केरल कोची शिपयार्ड। ठीक है, तो इसका जो देख लेंगे, ए का दो, बी का तीन, सी का एक और डी का चार। आइए देखते हैं इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है। ए का दो, ए का दो था, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट है। सिर्फ और सिर्फ एक से ही हमारा काम चल जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। एल नीनो दक्षिणी दोलन यानी कि ई एन एस ओ से क्या अभिप्राय है? महासागरीय प्रक्रिया, वायुमंडलीय प्रक्रिया, महासागरीय वायुमंडलीय प्रक्रिया या फिर महासागरीय वायुमंडलीय थल प्रक्रिया। तो एल नीनो दक्षिणी दोलन से अभिप्राय क्या है? इससे अभिप्राय हमारा है महासागरीय वायुमंडलीय प्रक्रिया, सी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए, सूर्य के चारों ओर शनि ग्रह की परिक्रमण अवधि कितने वर्ष की है? अट्ठाईस दशमलव बीस यानी कि दो जीरो वर्ष, चौरासी वर्ष, तीस दशमलव जीरो छः वर्ष या फिर डी उनतीस दशमलव चार छः वर्ष। कितने वर्ष की है? यह है उनतीस दशमलव चार छः वर्ष, डी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है पूछा गया है। एक तरफ दिया प्रजाति और दूसरी तरफ दिया उसका क्षेत्र। जाकुन प्रजाति यह है मलेशिया में, बोंटोक प्रजाति यह है फिलीपींस में, खमेर, खमेर कहाँ पे है? कंबोडिया में है। और मान क्या है? मोन क्या है? इंडोनेशिया में है। इसमें बताना है कि इसमें कौन सा सुमेलित नहीं है। जाकुन मलेशिया में है, बोंटोक फिलीपींस में है, खामेर कंबोडिया में है, मोन कहाँ पे है? यह इंडोनेशिया में न करके ये कहाँ पे है? यह है म्यांमार एवं थाईलैंड में, और यही हमारा करेक्ट है। मोन कहाँ पे है? म्यांमार एवं थाईलैंड में है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। मानव भूगोल किसकी शाखा से संबंधित है? प्रादेशिक भूगोल की, विश्व भूगोल की, क्रमबद्ध भूगोल की या फिर आर्थिक भूगोल की। तो मानव भूगोल किसकी शाखा से संबंधित है या फिर रिलेटेड है? यह है प्रादेशिक भूगोल की, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
बीस डिग्री उत्तरीय अक्षांश पर 22 दिसंबर को निम्नलिखित में से कितने समय सूर्य प्रकाशित रहता है? बारह घंटे जीरो मिनट, दस घंटे अड़तालीस मिनट, नौ घंटे आठ मिनट या फिर तेरह घंटे बारह मिनट। तो कब रहता है? यह रहता है दस घंटे अड़तालीस मिनट तक। बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं और अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्लाया झील का उदाहरण है? ग्रेट साल्वे, वान झील, लाप नोर झील या फिर डी गोहाना झील। कौन सा है? यह है लाप नोर झील। सी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण में ए वाई चिन्ह किसका संकेत करता है? उष्णकटिबंधीय सवाना जलवायु, मानसूनी जलवायु, उष्णकटिबंधीय आर्द्र वन जलवायु या फिर डी है स्टेपी जलवायु। यह किसका संकेत है? यह है उष्णकटिबंधीय सवाना जलवायु का। ए ऑप्शन करेक्ट है। चलिए सेशन को आज यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। सेशन यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और एक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। धन्यवाद। मानव भूगोल के आधारभूत पर तथ्यों का प्रतिपादन सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? Vidal Vidal de la Blache, Jean Bruns, Hettner या फिर अल्बर्ट डिमांजिया ने। तो मानव भूगोल के आधारभूत तथ्यों का प्रतिपादन सबसे पहले विडाल डी ला ब्लास ने किया था। पहला ऑप्शन करेक्ट है। और इनको यानी कि विडाल डी ला ब्लास को मानव भूगोल का संस्थापक, यानी कि इसको क्या, मानव भूगोल का ह्यूमन ज्योग्राफी का संस्थापक और इसके साथ साथ संभववाद विचारधारा का जन्मदाता के रूप में जाना जाता है। यानी कि संभववाद विचारधारा आप भी जानते होंगे, संभववाद विचारधारा का ये क्या थे? मानव भूगोल के संस्थापक और संभववाद विचारधारा के क्या थे? ये जन्मदाता थे। वह रेटजल द्वारा यानी कि रेटजल द्वारा लिखित पुस्तक, यहाँ से आपको एक क्वेश्चन और निकल के आ रहा है कि रेटजल ने कौन सी पुस्तक लिखी है, तो वह उनकी क्या है? सार्वभौमिक एकता, ठीक है। क्या इनकी जैसे रेटजल की जो पुस्तक है एंथ्रोपोज्योग्राफी से काफ़ी ज़्यादा ये प्रभावित है और इससे प्रभावित होकर के इन्होंने ऐसा किया, तो इसका पहला ऑप्शन करेक्ट है। उस इकाई का नाम बताइए जिसके द्वारा ध्वनि मापी जाती है। मिलीबार, शॉर्ट वेव्स, डेसिबल या फिर डेसिमल। तो ध्वनि किसमें मापी जाती है? यह मापी जाती है डेसिबल में। सी ऑप्शन करेक्ट है। और अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन समूह के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? पंपास, डाउन्स, लानोज या फिर वेल्ड। तो इसमें से तीन सही है, एक गलत है, वो कौन सा है आपको फाइंड आउट करना है। लानोज वेनेजुएला में पाई जाती है, ये एक निम्न अक्षांशीय उष्णकटिबंधीय घास है, जबकि अन्य सभी क्या हैं? मध्य अक्षांशीय शीतोष्ण घास के मैदान हैं। तो इसमें से क्या है? लानोज करेक्ट है और सी ऑप्शन करेक्ट है।
कोरबा में एल्युमिनियम उद्योग की स्थापना में निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक महत्वपूर्ण कारक है? कच्चे माल की निकटता, सस्ती ऊर्जा की पर्याप्त उपलब्धता, सक्षम परिवहन तंत्र या फिर डी बाजार में निकटता। तो कोरबा में एल्युमिनियम उद्योग की स्थापना में कौन सबसे महत्वपूर्ण है? वह है सस्ती ऊर्जा की पर्याप्त उपलब्धता। बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। बात करेंगे बॉक्साइट से एल्युमिनियम के निष्कासन में बड़ी मात्रा में सस्ती जल विद्युत की आवश्यकता होती है। इसी कारण एल्युमिनियम उद्योग वहीं स्थापित किए जाते हैं जहां सस्ते श्रम और कच्चे माल की निकटता होती है। कोरबा में क्या है? कोरबा में, कोरबा कहाँ पे है? यह छत्तीसगढ़ में है और कच्चे माल की निकटता है यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे इसको विकसित किया गया है। भारत के निम्नलिखित लौह इस्पात संयंत्रों में कौन कोयला क्षेत्रों के निकटतम स्थित नहीं है? दुर्गापुर, कुल्टी, बर्नपुर, जमशेदपुर या फिर बोकारो। तो यह क्या है? यह है जमशेदपुर। सी ऑप्शन करेक्ट है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और उससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि हमको भी मोटिवेशन मिले और हम भी इसी तरह से वीडियो आपके लिए लाते रहें। शाम को चार बजे मिलने वाला है टीजीटी का इतिहास का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर, और फिर सात बजे भूगोल का प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर टीजीटी का ही, जो कि रोज़ शाम को सात बजे आपको मिलता आ रहा है। चलिए, जनसांख्यिकी संक्रमण मॉडल में कौन से चरण के अंतर्गत मृत्यु दर में तेज गिरावट होती है लेकिन जन्म दर उच्च बनी रहती है? आदिम जनसांख्यिकी, आदिम जनसांख्यिकी चरण, तरुण जनसांख्यिकी चरण या फिर डी सी है बाद में विस्थापित जनसांख्यिकी चरण या फिर डी प्रौढ़ जनसांख्यिकी चरण। कौन सा है? यह है तरुण जनसांख्यिकी चरण। बी ऑप्शन करेक्ट है। भारतवर्ष के निम्नलिखित प्रदेशों में से कौन प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? गंगा का मैदान, दक्कन ट्रैप, दामोदर घाटी या फिर असम घाटी। तो कौन सा है? यह है दक्कन ट्रैप। बी ऑप्शन सही है। चलिए, भंजन की प्रक्रिया में चट्टानों का विघटन होने लगता है तथा चट्टानें टूटकर बिखरने लगती हैं। छोटे छोटे टुकड़ों में, बड़े बड़े टुकड़ों में, या सी है ए और बी दोनों में, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो यह भंजन की प्रक्रिया में चट्टानों का जो विघटन होता है और वो टूटकर जब बिखरने लगती है तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है छोटे छोटे टुकड़े, यानी कि छोटे छोटे टुकड़े में वो टूट कर क्या होते हैं? बिखरने लगते हैं। पहला ऑप्शन करेक्ट है। वान थ्यूनन के अनुसार किसी शहर के चारों ओर विकसित उपयोग सॉरी विकसित भूमि उपयोग कटिबंधों की संख्या कितनी होती है? तीन, आठ, छः या फिर सात। यह होती है छः। सी ऑप्शन करेक्ट है। और छः कौन कौन से होते हैं ये आप देख लीजिए।
साग सब्जी उत्पादन पेटी, काष्ठ उत्पादन पेटी, अन्न उत्पादन पेटी, चारागाह एवं परती के साथ सस्यावर्तन। पांचवा है निक्षेप पद्धति और छठा है पशुचारण। इन छहों को आप नोट कर सकते हैं। इसमें से एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि कौन सा वान थ्यूनन के अनुसार किसी शहर के चारों ओर विकसित भूमि उपयोग कटिबंधों की संख्या नहीं है, तो चार देगा, तीन देगा सही, एक उसमें से गलत कर देगा, वो आपको फाइंड आउट करने के लिए देगा। यहाँ से एक क्वेश्चन ये बन सकता है। भारत में कौन सा केंद्र होजरी का सबसे बड़ा उत्पादक है? लुधियाना, मुंबई, तीरपुर यानी कोयम्बटूर या फिर डी है कोलकाता। तो ये कौन सा है? यह है लुधियाना, ए ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत उद्योगों के प्रादेशिक प्रकीर्णन हेतु विकास केंद्रों की स्थापना का गुणात्मक प्रस्ताव लाया गया? हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये सेशन अच्छा लग रहा होगा और सेशन यदि आपको पसंद आ रहा है तो एक शेयर जरूर करें और एक लाइक जरूर कर दें। तृतीय पंचवर्षीय योजना में, पांचवी पंचवर्षीय योजना में, सातवीं पंचवर्षीय योजना में या फिर आठवीं पंचवर्षीय योजना में। किसमें लाया गया था? यह लाया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना में, याद रखिएगा, प्रादेशिक प्रकीर्णन हेतु उद्योगों के। तो बी ऑप्शन सही है। पीर पंजाल श्रेणी स्थित है बाह्य हिमालय में, ट्रांस हिमालय में, बृहत हिमालय में या फिर मध्य हिमालय में। तो हमको नहीं लगता कि इस क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आप जरूर पढ़े होंगे और जानते भी होंगे। तो कौन सा है? यह मध्य हिमालय में स्थित है, डी ऑप्शन सही है। चलिए बढ़ चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में ज़्यादा से कम वर्षा वाले क्षेत्रों की क्रम की पहचान करें। गंगा डेल्टा, सह्याद्री, पूर्वी उत्तर प्रदेश या फिर डी है, सॉरी चौथा है उत्तरी गुजरात। इसमें से कौन सा सही है? सॉरी, इसको कम वर्षा वाले क्षेत्रों से यानी ज़्यादा से कम, यानी कि अवरोही क्रम में इसको अरेंज करना है। तो क्या हो जाएगा इसका? दो, पहले सह्याद्री होगा, फिर गंगा डेल्टा होगा, फिर पूर्वी उत्तर प्रदेश होगा, उसके बाद उत्तरी गुजरात, यानी कि बी ऑप्शन दो एक तीन चार बी ऑप्शन करेक्ट है। टैगा वन क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी है लेटेराइट, लाल मिट्टी, पॉटजॉल या फिर चरनोजम। तो टैगा वन क्षेत्र में पाई जाने वाली जो मिट्टी है वह मिट्टी है पॉटजॉल, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। जियोग्राफी ऑफ टाउन्स की संकल्पना का लेखन किसने किया था? R D Dickinson, C B Fawcett, Jean Gottmann या फिर ए ई स्मेल्स। किसने किया था? यह किया था डी ए ई स्मेल्स ने, डी ऑप्शन करेक्ट है। सूची एक को सूची दो से सुमेल करना है और बताना है कि कौन सा इसमें से करेक्ट है। एक तरफ दिया भारतीय दर्रे और दूसरी तरफ दिया है संपर्क यानी जोड़ने वाले दो क्षेत्र। जोजिला दर्रा उत्तराखंड से कस उत्तराखंड जोजिला जिस किसको जोड़ता है? यह जोड़ता है कश्मीर से लद्दाख को। जोजिला कश्मीर से लद्दाख को जोड़ता है। नाथुला दर्रा सिक्किम से चीन को जोड़ता है और सिपकिला दर्रा यह जोड़ता है हिमाचल प्रदेश से चीन को। सिपकिला हिमाचल प्रदेश से चीन को और लिपुलेख उत्तराखंड से चीन को जोड़ता है। ए का दो, बी का तीन, ए का दो, बी का तीन और सी का चार, दैट मीन्स डी ऑप्शन सही हो जाएगा और डी वाला करेक्ट है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश सबसे ज़्यादा शहरीकृत देश है? बेल्जियम, सिंगापुर, इजराइल या फिर उरुग्वे। तो कौन सा है? बात करेंगे थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन की, तो यह है सिंगापुर, बी ऑप्शन सही है। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक तरफ दिया है द्वीप समूह और दूसरी तरफ दिया है ज्वालामुखी की संख्या। क्यूराइल द्वीप में कितनी ज्वालामुखी हैं? तो यह है थर्टी फाइव। फिलीपींस में कितनी है? यह है तेरह। अलास्का प्रायद्वीप में कितनी है ज्वालामुखी हैं? यह है तैंतीस। और जापान द्वीप समूह में अंठानवे। एक दो तीन चार, यानी कि ए पहला ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, बी वाला। निम्नलिखित में से जननांकी जन जनांकी संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? F W Nootestein, W S Thompson, Carl Sachs या फिर पी आर कॉक्स। किसके द्वारा किया गया था? यह किया गया था डब्ल्यू एफ डब्ल्यू नोटेंस नोटेस्टीन द्वारा। ए ऑप्शन सही है। चलिए देखते हैं, यूएन के अनुसार मेगा सिटी की जनसंख्या कितने से अधिक होती है? छः मिलियन से अधिक, दस मिलियन से अधिक, नौ मिलियन से अधिक या फिर सेवन पॉइंट फाइव मिलियन से अधिक। पूछा गया है मेगा सिटी की जनसंख्या कितनी होती है, तो यह होती है दस मिलियन से अधिक। बी ऑप्शन सही है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आपको सेशन पसंद। उत्पादन में ब्राज़ील, भारत और चीन का स्थान है क्रमशः पहला, दूसरा और तीसरा, तीसरा, दूसरा व पहला, क्रमशः तीसरा, पहला व दूसरा, क्रमशः दूसरा, पहला व तीसरा। तो गन्ना उत्पादन में ब्राज़ील का स्थान कौन सा है? यह पहला है, उसके बाद दूसरा किसका है? भारत का, और तीसरा किसका है? चीन का, यानी कि ए ऑप्शन सही है। बालको की स्थापना कब की गई थी? यानी कि चौबीस नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ, चौबीस नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, चौबीस नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ या फिर चौबीस नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ। तो बालको का पूछ रहा है, तो इसकी स्थापना हुई थी चौबीस नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। B option sorry A option सही है।
निम्नलिखित जनजातियों में कौन पशुचारी और घुमक्कड़ हैं? कजाक, पिग्मीज, मसाई या फिर लैस। कौन सी जनजाति है जो कि पशुचारी और घुमक्कड़ है? यह जनजाति है कजाक जनजाति, that means A option correct है। क्षोभमंडल में वायुगति संचरण किसके द्वारा होती है? सौर पवन, संवहन धारा, गुरुत्वाकर्षण बल या फिर वायु दाब। तो क्षोभ मंडल में वायु गति यानी कि संचलन किसके द्वारा होती है, यही यह पूछा गया है। तो होता है संवहन द्वारा, बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन तापमान प्रतिलोमन का एक प्रकार नहीं है? अक्षांशीय प्रतिलोमन, अप्रवाही प्रतिलोमन, प्रवाही प्रतिलोमन या फिर यांत्रिक प्रतिलोमन। कौन है? यह है अक्षांशीय प्रतिलोमन, that means A will be right. Stone lattice निम्नलिखित में से किसकी क्रिया द्वारा निर्मित होती है? वायु, जल, लहर या फिर हिमानी प्रक्रम। पूछा गया है स्टोन लैटिस किसके द्वारा निर्मित होती है? तो यह जो निर्मित होती है यह होती है वायु द्वारा, ए ऑप्शन करेक्ट है। ग्रहण के दौरान पड़ने वाली छाया का सबसे काला भाग कहलाता है सूर्य किरीट, प्रछाया, अपछाया या फिर ब्लैक होल। तो ग्रहण के दौरान पड़ने वाली छाया का सबसे काला भाग क्या होता है? यह होता है प्रछाया, दैट मीन्स बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? इक्कीस जून को, बाईस मार्च को, तेईस सितंबर को या फिर बाईस दिसंबर को। पूछा गया दक्षिणी गोलार्ध पर सबसे बड़ा दिन कब होता है? यह होता है बाईस दिसंबर को। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? इक्कीस जून को, बाईस मार्च को, तेईस सितंबर को या फिर बाईस दिसंबर को। यह कब होता है? यह होता है बाईस दिसंबर को। डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भूगोल पृथ्वी तल के भिन्न भिन्नतापूर्ण स्वरूप का यथार्थ क्रमबद्ध एवं तर्कसंगत वर्णन एवं व्याख्या से संबंधित है। यह कथन दिया गया है पीटर हैगेट द्वारा, रिचर्ड हार्टसोन द्वारा, पीटर डिकिंसन द्वारा या फिर डेविड वनेट द्वारा। यह कथन किसका है? यह कथन है रिचर्ड हार्टसोन का। बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। आपके टीजीटी और पीजीटी एग्जाम में स्टेटमेंट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक या दो क्वेश्चन, तो आप इसको नोट कर सकते हैं आपके आने वाले टीजीटी या फिर पीजीटी एग्जाम के लिए।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, मुंबई, लंदन और न्यूयॉर्क किस प्रकार के पत्तनों के उदाहरण हैं? सवारी पत्तन, वाणिज्यिक पत्तन, तेल पत्तन या फिर बाह्य पत्तन। तो ये किस प्रकार के पत्तन हैं? यह है वाणिज्यिक पत्तन यानी कि कमर्शियल पत्तन। भारत का उत्तर दक्षिण विस्तार कितना है? 2500 किलोमीटर। यानी उत्तर मतलब ये ये उत्तर हो गया और ये हो गया दक्षिण, ये उत्तर है और यह दक्षिण है। इस तरह से विस्तार कितना है? तीन हज़ार दो सौ दो सौ चौदह किलोमीटर, उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर या फिर छत्तीस सौ किलोमीटर। कितना है? यह है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर, यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट है। उत्तर से दक्षिण विस्तार तीन हज़ार दो सौ चौंतीस किलोमीटर, जबकि पूर्व से पश्चिम विस्तार कितना है? कितना है पूर्व से पश्चिम विस्तार? यह है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित चार भूगोल के चिंतन फलक रहे हैं, उन्हें सही कालक्रम यानी कि पुराने से नए में व्यवस्थित करना है। नवनिश्चयवाद, भूवैन्यासिक संगठन, मानवतापरक भूगोल या फिर क्षेत्रीय विभेदीकरण। तो कौन सबसे पहले है और कौन उसके बाद में है? तो कौन सा है? नवनिश्चयवाद पहले है, यानी कि एक पहला पहले है। उसके बाद आएगा क्षेत्रीय विभेदीकरण यानी कि एक चार, फिर आएगा आपका भूवैन्यासीकरण सॉरी भूवैन्यासिक गठन दो, उसके बाद मानवता परक भूगोल तीन। तो कौन सा क्रम है? एक चार दो तीन। किसमें दिया गया है? डी ऑप्शन दिया गया है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। निम्नलिखित बंदरगाहों में कौन सा उड़ीसा तट पर अवस्थित है? हल्दिया, मुंबई, पारादीप या फिर विशाखापत्तनम। कौन सा अवस्थित है? ये पारादीप अवस्थित है, सी ऑप्शन करेक्ट है। भारत की निम्नलिखित झीलों में से कौन सी असम में स्थित है? चपना चपनाला झील, हमीरसर झील, कोलेरू झील या फिर साला झील। पूछा गया कौन सी झील असम में स्थित है, तो यह जो झील है वह है चपनाला झील। ए ऑप्शन करेक्ट है। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि चपनाला किस तरह की झील है। निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से जनसंख्या यानी कि जनगणना 2011 का सबसे कम घनत्व कहाँ पर है? दादर और नगर हवेली, लक्षद्वीप, पुदुचेरी या फिर चंडीगढ़। तो कहाँ पर जनसंख्या घनत्व सबसे कम है ये बताया पूछा गया आपसे, तो यह है दादर नगर और हवेली की जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय तटरेखा की लगभग लंबाई है? इसमें से पूछा गया कौन सी भारतीय तटरेखा की लंबाई लगभग कौन सी है? पाँच हज़ार किलोमीटर, छः हज़ार किलोमीटर, सात हज़ार या फिर अठारह हज़ार। तो जो भारत की तटरेखी वाले राज्य हैं उसकी कुल लंबाई कितनी है यह पूछा गया है, तो यह है सात हज़ार किलोमीटर। बेसिकली ये सात हज़ार एक सौ कुछ किलोमीटर है, लेकिन सात हज़ार नियर अबाउट दिया है तो सात हज़ार इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन प्रमुख मत्स्य उत्पादन क्षेत्र नहीं है? उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर या फिर डी उत्तर पूर्वी अटलांटिक महासागर। कौन सा है? यह है हिंद महासागर, that means B option correct है। निम्नलिखित में से कौन सा खनिज उष्णकटिबंधीय उत्तर प्रदेशों के एंडीज पर्वत में सॉरी एंडीज क्षेत्र में सर्वाधिक उल्लेखनीय है? तांबा, लौह अयस्क, सोना या फिर कोयला। कौन सा प्रसिद्ध है? यह है तांबा, ए ऑप्शन करेक्ट है। झूमिंग कृषि यानी कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन किन क्षेत्र में क्षेत्रों में वनों के क्षय एवं विनाश का एक प्रमुख कारण है? दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी एशिया, उत्तर अफ्रीका, उत्तर पूर्वी अमेरिका या फिर मानसूनी एशिया। तो किस क्षेत्र में यह शिफ्टिंग कल्टीवेशन किया जाता है? यह किया जाता है दक्षिणी एवं दक्षिणी पूर्वी एशिया में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। भारत में ग्रामीण विकास के लिए कौन सा मॉडल उपयुक्त है? ट्रक, रेलवे, नौ प्रेषण, बैलगाड़ी, बैलगाड़ी, ट्रक, रेलवे या फिर जलयान। सी है रेलवे, जलयान, वायु परिवहन, बैलगाड़ी और डी है बैलगाड़ी, रेलवे, वायु परिवहन या फिर जलयान। तो कौन सा है? यह है बैलगाड़ी, ट्रक, रेलवे, जलयान, that means B will be right. सूची एक को सूची दो से मिलाना, एक तरफ दिया है आदिवासी और दूसरी तरफ दिया है दूसरी तरफ दिया है मूल निवास स्थान। याकूत जनजाति यानी कि आदिवासी किस स्थान पर निवास करते हैं, यही पूछा गया। तो याकूत क्या के हैं? ये साइबेरिया है। बद्दू बद्दू जो जनजाति है यह सऊदी अरब की है। मसाई मसाई केन्या की है और लैप्स स्कैंडिनेविया। एक आचार किसमें दिया गया? सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तो बी ऑप्शन आंख बंद करके सही लगा दो, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जैव विविधता अधिनियम भारत की संसद ने किस वर्ष में पारित किया था? 2005, 2001, 2002 या फिर 2007। कब पारित किया था? तो ये किया था 2002 में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। भूपृष्ठ की औसत ऊंचाई एवं गहराई के क्षेत्रों को किस वक्र रेखा द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? उच्चतादर्शी वक्र, आवृत्ति वक्र, ओजाइव या संचयी आवृत्ति वक्र या फिर फ्रेंच वक्र। तो कौन सा है? यह है उच्चादर्शी वक्र, that means A option correct हो जाएगा। टेलीग्राफ पठार स्थित है उत्तरी प्रशांत महासागर में, उत्तरी अटलांटिक महासागर में, दक्षिणी अटलांटिक महासागर में या फिर दक्षिणी हिंद महासागर में। तो टेलीग्राफ पठार पूछा गया कहाँ स्थित है? यह स्थित है आपके उत्तरी अटलांटिक महासागर में। बी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आएगा। सेशन पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। मिलते हैं शाम को, तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।